Hi everyone, welcome to Achievers Academy. आज फिर से क्लास टेंथ के बच्चों के लिए मैं प्रीवियस ईयर के questions light refraction reflection chapter से लेकर आई हूँ। इसको मैं सॉल्व करूँगी और मैं ये आपको बताना भी चाहती हूँ कि किस तरह से आप सॉल्व करो। एक्चुअली जब आप सॉल्व करते हो तो कई बार आप क्या करते हो कि पूरा न्यूमेरिकल या पूरा क्वेश्चन एक बार में पढ़ लेते हो, उसमें क्या होता है आप कंफ्यूज कर जाते हो, आपको समझ में नहीं आता है कि बेसिकली क्या पूछा गया है, किस तरह से हमको इसको सॉल्व करना है। तो मैं बहुत ही आसान तरीके से आपको बताऊंगी कि कैसे आप इस न्यूमेरिकल को या इस क्वेश्चंस को सॉल्व करते हो। और कोई भी क्वेश्चन हो, आप यदि इस तरह के ट्रिक्स अपनाओगे कि धीरे धीरे पढ़ते हुए उसको समझते हुए उसको नोट करते जाना है, फिर वैल्यूज़ पुट करनी है, और बहुत आसानी से आपके क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। आपको बहुत ही आसान ट्रिक्स बता रही हूँ मैं, वीडियो को देखना और उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। ठीक है, you will enjoy it. चलिए स्टार्ट करते हैं इसको। Let's start. Now see, first question है हमारा, Rohit wants to have an erect image of an object using a converging mirror of focal length 40 centimeter. ठीक है, अब देखो इसमें करना क्या है आपको। सबसे पहले हमें पता है कि इसमें क्या-क्या हमको दिया है। हमें दिया है कि इमेज कैसी फॉर्म हो रही है। इमेज हमारी जो फॉर्म हो रही है वो erect image form हो रही है। ठीक है, कौन सा mirror है? converging mirror है, ये भी दिया है, क्योंकि हमें erect images दोनों केस में मिलती हैं, कन्वर्जिंग में भी और डाइवर्जिंग में भी। कन्वर्जिंग में हमें मिलता है एक केस, डाइवर्जिंग में दो ही केसेस हैं इमेज फॉर्मेशन के, दोनों में अंतर क्या है कि converging mirror में जो इमेज बनती है वो इनलार्ज बनती है और जो डाइवर्जिंग mirror है उसमें स्मॉल इमेजेस बनती हैं। तो इससे हमें क्या पता लगता है कि जो और focal length हमको दी है, ठीक है, हमको तीन चीज़ें इसमें गिवन है, थ्री थिंग्स are given है। अब हम देखते हैं, सबसे पहले हम नोट कर लेते हैं कि हमें यदि दिया है, इसी तरह से आप करोगे क्वेश्चन। ठीक है, हमें erect image है, erect image by using a converging mirror means क्या हो जाता है इसका, it is a convex mirror, concave sorry, ठीक है, it is a concave mirror. अब इसमें जो क्वेश्चन पूछा है और दूसरा आपको दिया है focal length, जो दिया है हमें पहले वो लिख लेना, focal length दी है that is the 40 centimetre. अब देखो कॉनकेव mirror है, इसमें जो हमारी focal length होती है वो किस तरफ होती है, हमारा डिस्टेंस मेजर की जाती है हमारी लेफ्ट हैंड साइड में। हमारा यहाँ पर कौन सा साइन आ जाएगा, इसीलिए हम यहाँ पर जो साइन पुट करेंगे that will be of minus, ठीक है, माइनस फोर्टी सेंटीमीटर।
राइट। पूछा है specify the range of distance where the object can be placed in front of the mirror. अब बहुत ही, अ, क्वेश्चन सिंपल है, लेकिन थोड़ा पूछने का जो स्टाइल है वो ऐसा है कि हो सकता है आप कंफ्यूज करो कि भाई ये क्या पूछ लिया गया, specify the range of the distance and all. बहुत ही आसान है, देखो इसमें सिंपल सी बात है, कॉन्केव मिरर में एक ही पोजीशन है जिसमें हमको erect image मिलती है, एंड that is, वो पोजीशन कहाँ पर बनती है हमारी, जो हमारा ये इमेज जो बनती है हमारी, अ, तब बनती है erect image जब हमारा object है, when the object is, I can note it down here, when the object is between F and P. हमारे पास एक ही सिचुएशन है, तो बहुत सही सी बात है पूछी है कि specify the range of distance from, uh, where the object can be placed in front of the mirror. अब हमें focal length given है that is 40 centimetre, तो यानी हमें पोल से लेकर के हम 40 सेंटीमीटर तक तो ही रख सकते हैं। तो रेंज हम कर सकते हैं, range in which the object can be place 0 to 40 centimetre, ठीक है। अब उसके बाद क्या है, give reason for your answer. तो रीज़न हमारा यही हो गया कि because only one situation is there when the object is placed between F and P, we get, when object is placed between F and P we get an erect image. हमें erect image कब मिलती है, जब हमारा object जो है वो F और P के बीच में रखा होता है। तो हमारी जो रेंज है वो क्या है हमारी, 0 टू 40 सेंटीमीटर, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा है वो क्या है देख लेते हैं। Will the image be bigger और स्मॉलर। हमें प-, पता है कि जो हमारी इमेज है वो क्या होगी, definitely the image will be bigger than the object, object से बड़ी होगी, ठीक है। तो हम कर क्या रहे हैं, देखो हम सीधे सीधे हम क्वेश्चन को पढ़ते जा रहे हैं, सॉल्व करते जा रहे हैं। अब है draw ray diagram to show the image formation. हमें ये बहुत ही आसानी से पता है कि हमने, अ, जो image formation है वो कैसे दिखाने हैं। देखो ये हमने एक mirror बना लिया यहाँ पर, ठीक है, हमने इसको शेड कर दिया। एक चीज़ ये भी मैं ऐड करना चाहूँगी यहाँ पर, जब बच्चे ray diagram बनवाते हैं, जब भी उनसे कहो ray diagram बनाना है, वो बहुत सारी चीज़ें मिस कर देते हैं, जैसे वो शेडिंग पार्ट मिस कर देते हैं, एरोज मिस कर सक कर देते हैं, तो ये सब चीज़ें मिस नहीं करनी है। ठीक है, इसके बाद हमने ये रे खींची, राइट। अब हमारा object हमने कहाँ पर प्लेस करना है, एफ एंड पी के बीच में। ये मेरा एफ हो गया, ये मेरा सी हो गया। देखो ये डिस्टेंसेस इक्वल ही रखना है। यहाँ पर मेरा object आ गया, ठीक है। Object क्या है हमारा, ए बी। फर्स्ट रे हमारी पैरेलल गई, कहाँ से होकर के लौटेगी ये, एफ से होकर के। सॉरी ये हमारा गलत बन गया, थोड़ा सा जो रे है वो ये आ गई, ठीक है। यहाँ पर एरो लगाना नहीं भूलना है, बच्चे ये चीज़ें भूल जाते हैं। दूसरी जो हमारी रे जाएगी उसको हम कहाँ से कर सकते हैं, हम दो तरह तरीके से कर सकते हैं। तो हम इसको सी से ले जाएं, एक हम सी से भी ले जा सकते हैं, या फिर हम इसको पी पर फॉल करें सीधे पोल पर रे, और हमारा पोल से जो है वो रे आ जाएगी विद the same angle लौटेगी, ठीक है ना। हाँ सॉरी।
Excuse me, ma'am.
सो अब हमने क्या किया, ये दोनों हमारी रेज आ गई हैं। अब हम इसको एक्सटेंड करेंगे पीछे। देखो हमने इस तरह से इसको एक्सटेंड किया और जहाँ पर ये दोनों रेज मीट करेंगी वहाँ पर हमारी इमेज फॉर्म होगी। ये इसका हमेशा का रूल है। तो ये हमारी जो एक इमेज बन गई, ये कहाँ बनी हमारी image, A dash B dash बनी है, वर्चुअल erect image बनी है, देख रहे हो यहाँ पर, और बिहाइंड the mirror बनती है ये इमेज। तो इस तरह से बहुत ही इजीली आप क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हो, ठीक है। एक और क्वेश्चन कर लेते हैं। A student wants to project the image of a candle. अब स्टूडेंट क्या चाह रहा है, एक कैंडल की इमेज को प्रोजेक्ट करना चाह रहा है on a screen 48 centimetre in front of a mirror. देखो ये फिर से एक आ, समझने की बात है कि यदि ये कहा गया है स्क्रीन पर, तो मतलब क्या है, कौन सी इमेज बननी है, real and inverted, right. So here the हमें क्या पता लग रहा है कि इमेज कौन सी है आपकी, image is real and inverted, one thing. Second thing क्या है, by keeping the flame at the distance of, अब हमने क्या किया इसमें हमारा जो यू है, क्योंकि फ्लेम क्या है हमारा यहाँ पर object है, वी भी दिया है हमको यहाँ पर, हमें वी की पोजीशन दी है that is minus forty eight centimetre. अभी हम माइनस और नहीं लगाएंगे, हम आपको बताएंगे कि क्या होगा यहाँ पर माइनस प्लस, राइट। अभी सिंपली हम लिख लेते हैं इसको 48 सेंटीमीटर, और जो हमारा object है that is U, U is 12 centimetre. In case of U तो you know that हमेशा ये क्या होगा, माइनस में होगा। अब वी मैंने क्यों लिखा था माइनस में, देखो क्योंकि हमें रियल एंड इन्वर्टेड इमेज मिल रही है ना, स्क्रीन पर इमेज मिल रही है। मिरर का केस है, हमें किस केस में स्क्रीन पर इमेज मिलती है, जब ये कॉन्केव मिरर होता है। कॉन्केव मिरर में रियल एंड इन्वर्टेड इमेज बनती है and that too on the left side, यानी कि ये फिर आपका क्या हो जाता है माइनस में, ठीक है। तो डिस्टेंस क्या है, object की डिस्टेंस क्या है आपका 12, इमेज की डिस्टेंस हो गई आपकी 48 is the distance of image and 12 is the distance of object. अब हमसे पूछा क्या है, see first suggest the type of the mirror he should use. तो again it is very simple, आप क्या लिख सकते हो, the type of mirror is, first answer the type of mirror is concave mirror. Second, find the linear magnification of image produced.
Ma'am, in Haldwani all schools are closed.
Answer is the type of mirror he should use, that is the concave mirror. Now see the second one, find the linear magnification of the image produced, right? Means what we have to find out, M. M we have to find out, and this is the case of concave mirror. So what we know, the formula for magnification is minus B upon U. It becomes, see, minus, the V is minus 48 and U is minus 12. So what it will be? 12 fours are 48, means the magnification is minus 4. It shows that the image is real and inverted. ठीक है ना? How far is the image from its object? Right? You know that the, uh, position V is equal to, see the fourth part of the question. The fourth part is draw a ray diagram to show the image formation in this case. So what is the, uh, how the image will be formed? It is asked. So fourth part is draw image for uh, for saying that what is the position of object. ठीक है, minus 12 centimeter है, but even we do not know what is like, uh, whether it is in between F or C or before C or beyond C. So what we'll do, we'll find F. We know the mirror formula, that is 1 upon F is equal to 1 upon V plus 1 upon U. We'll put the values here, right? And afterward, what comes here, 48. So it will be minus 1, it will be 12 fours of 48 minus 4. So it becomes minus 5 upon 48. Means F is, देखो F कितना आ गया यहाँ पर, 48 upon 5, minus में हम लिखेंगे, ठीक है।
See, so 5 nines are 40, uh, 5 and then 3, तो 5 it will be 0.6 centimeter. So what F comes, that is minus 9.6. अब see हमारा F minus 9.6 है, मीन्स हमारा जो U है that is between F and C, ठीक है, and the position of image will be in that case beyond C. तो अब हम इसको ray diagram बहुत इजीली बना लेंगे, ठीक है। हम देख सकते हैं कैसे बनाएंगे ray diagram. ये हमने mirror बनाया, ठीक है, then we'll fix a pole here, और ऑलवेज रिमेंबर डायग्राम बहुत अच्छे से बनाना है। Then this is a line here, you can use the scale pencil, and suppose this is F here and suppose this is C. These distances between FP and CF, so distance between FP and FC should be always equal. अब हमने यहाँ पर अपना object रख लिया, ठीक है, पहली रे गई पैरेलल और लौटेगी ये through F like this. Arrow बनाना नहीं भूलना है। And see next ray will go through P कर सकते हो आप इसको, या फिर F के थ्रू भी कर सकते हो। सी इसको हम F के थ्रू भी कर सकते हैं, like it will go through F and then it will pass parallel. So where the rays are meeting, this is beyond C. So see here, arrows mark कर दिए हमने यहाँ पर, राइट। अब हम देख सकते हैं कि हमारी जो object था वो ए भी था, image बन गई आपकी inverted, real inverted image. But यहाँ पर ये ध्यान देना है कि कभी भी आपके जो एरोज हैं, डिस्टेंस है, ये सारी चीज़ें बहुत ही पर्टिकुलर होना चाहिए, प्रॉपरली आपको मार्क करना है, इसमें कोई मिस्टेक नहीं होना चाहिए। तो इस तरह देखा हमने बहुत आसानी से सम सॉल्व कर लिए। जो न्यूमेरिकल्स होते हैं वो डिफ़िकल्ट नहीं है, बार बार मैं यही कहती हूँ आपसे, पेशेंस की ज़रूरत है, ध्यान से पढ़िए, पेशेंस रखकर पढ़िए, बहुत ही ईजिली आप इसको सॉल्व करोगे। So again thank you watching the video and जुड़े रहो Achievers Academy से।